नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके सामने फिर से कुछ कंपनीज के अपडेट लेके आया हूँ और कुछ कंपनीज के इंपॉर्टेंस सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में बात करूंगा, टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूंगा जो बहुत इंपॉर्टेंस रहेंगे आपके लिए, जो आप स्विंग ट्रेडिंग्स और लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग ट्रेडर्स के लिए और इन्वेस्टमेंट के लिए भी काम आएंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इस तरीके से अपडेट पाने के लिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट करके ऑल कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन कंटिन्यूसली आपको मिलेगा। तो चलो देख लेते हैं आज के कौन सा कौन सा स्टॉक है। सबसे पहले मैं जिस कंपनी के बारे में बात करूंगा उसका नाम है deepak nitrite. देखिए deepak nitrite के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी मेरी एक सबसे पसंदीदा कंपनी है। आ, तो आप कहेंगे सर क्यों? देखिए इस कंपनी का जो मैं बार बार आपको बोल चुका हूँ, इस कंपनी के जो स्पेशलिटी केमिकल्स है वो केमिकल 75% मार्केट शेयर लेकर रखा लेकर रखा है और वो भी किसके ऊपर? सोडियम नाइट्रेट के ऊपर। देखिए सोडियम नाइट्रेट एक ऐसे प्रोडक्ट है जो बहुत ज़्यादा डिमांडेबल है और सोडियम नाइट्रेट जो प्रोडक्ट कंपनी 75% मार्केट शेयर लेकर रखा और इससे कंपनी की एक अच्छा खासा ग्रोथ मिलता है हर साल में और सबसे ज़्यादा कंपनी का अच्छा खासा रेवेन्यू सोडियम नाइट्रेट से ही आते हैं। तो इसीलिए मैं इस कंपनी के ऊपर ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ। सिर्फ यही बात आ, नहीं है, उस उससे भी बहुत सारी चीज़ जुड़ चुके हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहली बात कंपनी की जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँगा। आप देखेंगे return of equity and return return of capital employed दोनों ही 20% के ऊपर है, मतलब कंपनी में बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिला। देखा जाए तो कंपनी टोटली डेट फ्री है, कंपनी के हाथ में कैश भी अच्छा खासा है। कंपनी के जो देखा जाए तो रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड अगर देखेंगे तीन साल के एवरेज में वो भी 37% के ऊपर है। तो हर डेटा यहाँ पे बहुत पॉजिटिव है। हाँ, आप बोल सकते हैं सर इस कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, मगर यहाँ पे देखिए वैल्यूएशन जो है मुझे उतना ज़्यादा नहीं लगा क्योंकि कंपनी का जो इंडस्ट्रीज पी रेशियो है और उसका पी रेशियो खुद, खुद का P ratio same to same level में है। ये सारे पॉइंट यही मेजर करते हैं कंपनी का स्ट्रेंथ के बारे में। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा वो है क्विक रेशियो। क्विक रेशियो हमेशा कहा जाता है कि वन परसेंट के ऊपर होना चाहिए, वन परसेंट के ऊपर ही है, ठीक ठाक है। और साथ ही साथ कंपनी के इंटरेस्ट कवरेज वो भी शानदार है, ईबिटा मार्जिन भी शानदार है। सब कुछ डिटेल शानदार होने के कारण कंपनी का जो प्रॉफिट एंड लॉस क्वार्टरली जो रिजल्ट वो भी यहाँ पे कंपनी के ऊपर अच्छा खासा देखने को मिला। तो यहाँ पे देखेंगे तो 1800 करोड़ का टोटल सेल्स था, इस बार 1900 करोड़ का सेल हुआ। हाँ, एक्सपेंस थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, 1400 करोड़ से 1600 करोड़ तक कंपनी के एक्सपेंस कर चुके हैं और इसलिए प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ा सा कमजोरी देखने को मिला और इसी के चलते स्टॉक के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर है। ऐसे नहीं कि कंपनी में बहुत ख़राब रिजल्ट आया, प्रॉफिट एकदम हुआ ही नहीं, लॉसेस में चला गया, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। छोटा मोटा करेक्शन है, इस तरीके से तो चलते रहते हैं। 267 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, इस बार 234 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ।
इतने सारे चीज़ मैं आपको इसीलिए बोला हूँ क्योंकि इस कंपनी के ऊपर एक बड़े इंस्टीट्यूशन ने एक बड़ा टारगेट रखा है, एज ए स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक टारगेट रखा है। तो मैं आपको टेक्निकली चार्ट पैटर्न में आपको बताऊंगा क्या वो टारगेट सही है, क्या उस टारगेट में ट्रेड करना सही होगा। तो उससे पहले किसने टारगेट रखा वो देखना जरूरी है। देखिए देखिए जो वेबसाइट द इकोनॉमिक टाइम्स के ऊपर आएंगे तो इस तरीके से रिपोर्ट पब्लिश किया गया। देखिए buy deepak nitrite target price 2215, मतलब 2215 के टारगेट दिया गया है और वो भी किसने दिया, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज। देखिए मैं बहुत बार चेकआउट कर चुका हूँ, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज जब कोई भी टारगेट देता है वो ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादातर हिट होता है। इसका मतलब ये नहीं कि हर स्टॉक में वो उसका टारगेट हिट होगा। देखिए हमेशा कोई कोई व्यक्ति भगवान नहीं है कि वो जो टारगेट दे दे वही टारगेट फिलअप हो जाएगा। तो वो टारगेट फिलअप भी हो, हो जाए तो कितने दिनों में होगा वो भी इंपॉर्टेंस है। क्योंकि मान के चलिए मैंने आपको टारगेट दे दिया 3000 जाएगा, तो 3000 कब जाएगा उसका किसी को पता नहीं। तो यही तरीके से इस तरीके से आपको देखना है कि एक्चुअली जो लेवल ब्रेकआउट हुआ है उस लेवल से कंपनी किस टाइम के अंदर अंदर अराउंड एक, एक मंथ हो सकते हैं, 6 मंथ हो सक-, हो सकते हैं और एक हफ्ते भी हो सकते हैं। तो एक प्रेडिक्शन किया जाता है कि इतने दिनों के अंदर अंदर प्रॉफिट मिल जाएगा। क्योंकि देखिए जितना टाइम ज़्यादा लगेगा आपको प्रॉफिट ज़्यादा होने से भी कुछ फ़ायदा नहीं, तो आपका रिटर्न ऑफ रेशियो जो है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने इसीलिए टारगेट रखा क्योंकि कंपनी का जो ग्रोथ है वो अच्छा खासा हुआ उसीलिए। तो चलो टेक्निकली चार्ट पैटर्न देख लेते हैं, वहाँ पे क्या बताया जा रहा है। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, मैं आपको पहले भी मेंशन किए थे, मैं आपको पहले भी यहाँ पे मेंशन किया था। मैं एक बार थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, सॉरी, हाँ चलो अभी देख ले। तो कंपनी के ऊपर देखिए कंटिन्यूसली हायर लेवल से अगर डाउन लेवल तक देखूँ तो हायर लेवल से डाउन लेवल तक देखूँ तो आप देखेंगे कंटिन्यूसली यहाँ पे देखिए सेल अप देखने को मिला था, कंटिन्यूसली सेल अप। उसके बाद यहाँ पे एक चीज, एक डेटा मैं आपको शेयर किया था, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एक सपोर्ट रेंज बना था। क्यों strong support range? Previous data के हिसाब से यहाँ पे देखिए एक स्ट्रॉन्ग रेंज बना, जिस रेंज के बाद कंपनी के ऊपर एक बिग रैली देखने को मिला था। तो उसी रेंज को टच करने के बाद जब यहाँ पे वॉल्यूम क्रिएट हुआ, मैं आपको बोला था यहाँ पे जो वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है तो वॉल्यूम अगर ब्रेकआउट हुए तो एक बड़ा रैली दिखेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना शानदार पिछले आ, मतलब पिछले हफ्ते में ही एक ब्रेकआउट लेवल दिया था। और मैं आपको बोला था कि ये जो स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है इसके ऊपर एग्रेसिवली बाई मत कर लेना, इसको फोमो बाइंग कहते हैं। ये बहुत सारा लॉन्ग जर्नी हुआ, इतना अच्छा खासा बार हुआ तो चलो मैं इसके ऊपर बाई कर लेता हूँ। मैं आपको बार बार बोला था कि रिट्रेसमेंट होने दीजिए, रिट्रेसमेंट कहाँ तक होना चाहिए, यहाँ पे जो सपोर्ट था, सॉरी जो रेजिस्टेंस था वही बन चुके सपोर्ट, तो सपोर्ट तक रिट्रेसमेंट होने दीजिए। उसके बाद अगर बाउंस किया और कोई भी अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ तो सोचना एक बड़ा रैली आपको दिखेगा। और वो रैली कितना तक रहेगा, वो 2260, और कंपनी जो टारगेट दिया वो टारगेट इसी लेवल तक हुआ है, तो इसी लेवल तक वो जा सकते हैं क्योंकि फर्स्ट टारगेट रहेगा। सेकंड टारगेट, टारगेट जो रहेगा थ्री, 2346, ये दोनों स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस तक कंपनी जाएगा जरूर। और देखिए फर्स्ट रेजिस्टेंस के बाद सेकंड जो रेजिस्टेंस है वो गैप डाउन है, मतलब गैप, गैप डाउन में ओपन हुआ था। तो हमेशा गैप फिलअप करने के लिए कभी ना कभी वो तो कोशिश करेगा, कभी ना कभी वो जगह तो जाएंगे ही। तो ये जो ट्रेंड है वो ट्रेंड टोटली अप ट्रेंड है, इसके ऊपर जरूर फोकस रखिएगा। सेकेंड जो कंपनी जिसके बारे में डिस्कशन करूंगा उसका नाम अदानी पोर्ट्स है। देखिए अदानी ग्रुप के बारे में बात करूँ तो मुझे जो जिस कंपनी सबसे जो अच्छा खासा देखने को मिलता है वो है अदानी पोर्ट। आप कहेंगे सर इस कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा कर्जा है। हाँ, आपके बात सही है, कर्जा है, मगर कर्जा मिटाने के बाद भी कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है वो देखना जरूरी है। देखिए कंटिन्यूसली कंपनी का जो सेल्स है वो इंक्रीज होता जा रहा है। ऐसे नहीं कोई ऐसे नहीं कि कंपनी कर्जा ले रहा है और कंपनी का सेल्स इंक्रीज नहीं हो रहा है। देखिए एक्सपेंस, एक्स, मतलब कर्जे के सॉरी सेल्स के साथ साथ कंपनी के जो एक्सपेंस है वो भी कंपनी कंट्रोल में रखे हैं और इस कंट्रोल में रखने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट आया आप धमाका देख सकते हैं। पिछले साल में 50% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, इस बार 56% बन चुके हैं। इसका मतलब ग्रोथ आपके सामने ही है। हाँ, आप कह सकते हैं सर आदर्श इनकम नेगेटिव है। आदर्श इनकम क्यों नेगेटिव हुआ मैं आपको बता दूं। कंपनी को एक प्रोजेक्ट इस बार मिला था, वो प्रोजेक्ट ना मतलब मिलने के बाद हिंडनबर्ग के रिपोर्ट आने के बाद जो प्रोजेक्ट था वो कैंसिल हो चुके थे और वो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के लिए जो इन, जो सामान खरीदारी किए गए थे और अदर्स इनकम के लिए, तो वो क्या करना पड़ा, बेचना पड़ा। तो बेचने के कारण कंपनी के ऊपर अदर्स इनकम में कोई फायदा नहीं हुआ और इसके चलते कंपनी के जो प्रॉफिट मार्जिन है, जो मतलब प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस, इसको देखेंगे तो यहाँ पे डाउन हुआ था, मगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस देखेंगे तो कंपनी के ऊपर यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला। तो सारे पॉइंट्स यही बताते हैं कि कंपनी का स्ट्रेंथ क्या है। एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया है, वो रिपोर्ट आपको देखना जरूरी है। वो रिपोर्ट क्या है आप देखेंगे तो कंपनी एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया, Adani Ports to expand capacity of two six hundred twenty one M T P A metric ton per annum twenty twenty four. तो कंपनी कितना कैपेसिटी बढ़ाने वाला है, 621 मैट्रिक टन पर एनम। तो सोचिए कंपनी इतना बड़ा एक अनाउंसमेंट किया, इस अनाउंसमेंट के चलते हुए अदानी पोर्ट के पोर्ट के ऊपर एक बहुत बड़ा रैली आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि देखिए कैपेसिटी जब बढ़ेंगे, देखिए आप, आप बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं सर अदानी ग्रुप के ऊपर निवेश करने से बहुत खतरा हो सकते हैं। देखिए खतरा होगा, हर कोई कंपनी के ऊपर खतरा होगा, कोई भी रिपोर्ट आने से कंपनी बर्बाद नहीं हो जाता। और अदानी ग्रुप इंडिया के मतलब एक ऐसा सेक्टर है, ऐसे कंपनी है जो अगर बंद हुआ ना इंडिया के इकोनॉमी की क्राइसिस आ जाएगा, क्योंकि अदानी पोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं टोटली जो, जो लॉजिस्टिक कंपनी है उसको। तो उस बेसिस में देखा जाए आपको ये याद रखना है अदानी ग्रुप का जो अदानी पोर्ट है वो एक मेजर कंपनी है और इस कंपनी ने बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया कि कंपनी जो केरला में जो इसका जो पोर्ट है उस पोर्ट में कंपनी क्या करने वाला है, कैपेसिटी को इंक्रीज करने वाला है। तो एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि अदानी पोर्ट ने 621 मिलियन टन पर एनम यहाँ पे कैपेसिटी को इंक्रीज करेगा, उस बेसिस में कंपनी का ग्रोथ अच्छा खासा दिखेगा। और इसी बेसिस में कंपनी का टेक्निकली जो चार्ट पैटर्न बना है मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है, इसके ऊपर जरूर फोकस रखिएगा। ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पे दो चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन करके रखा, यहाँ पे दोनों ही अच्छा खासा लेवल देखने को मिलेगा। फर्स्ट देखिए कंपनी के ऊपर एक कप एंड हैंडल जैसे पैटर्न बना और मैं आपको बार बार बोला था कप एंड हैंडल पैटर्न में आपको किस तरीके से ट्रेड करना है। आपको ट्रेड कुछ इस तरीके से करना है कि जब कप एंड हैंडल बनते हैं, कप एंड ध्यान दीजिएगा इसको, कप एंड जो हैंडल बनते हैं अगर कोई भी हैंडल ब्रेकआउट हुए, उस ब्रेकआउट के जो ऊपर हायर लेवल है उसके ऊपर कोई भी अगर ग्रीन कैंडल बना तो उस ग्रीन कैंडल के अगर क्लोजिंग उस हायर के ऊपर ग्रीन कैंडल बनकर क्लोजिंग हुआ तो उसके ऊपर एंट्री होगा और टारगेट रहेगा ये जो लेवल है, आपका जो लेवल है उसी लेवल का टारगेट रहेगा। तो अभी तक एंट्री लेवल नहीं बना, कोई भी अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे तो तब एंट्री लेना। आप कहेंगे सर यहाँ पे तो यहाँ पे यहाँ पे क्लोजिंग दिया, क्या ये कैंडल होगा? बिल्कुल नहीं। मैं थोड़ा सा जूम करके और भी दिखा देता हूँ और भी क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्लोजिंग, यहाँ पे देखिए जो कैंडल ब्रेकआउट किया उसका मतलब हाई कितना था यहाँ पे, और इस लेवल तक कोई भी ब्रेकआउट नहीं हुआ तो ये क्लोजिंग नहीं माना जाएगा, इसको फॉल्स ब्रेकआउट बोला जाता है। इस तरीके से ट्रेड मत करिएगा, अभी थोड़ा इंतजार करिएगा। और दूसरा ट्रेड कहाँ पे बनेगा, अगर यहाँ पे शेयर ऊपर ना जाकर नीचे आ जाता है, मान के चले नीचे आ गया, तो इस रेंज टच करने के बाद ही आप एंट्री ले लेना। आप कहेंगे सर क्यों? देखिए यहाँ पे एक, यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल का पैटर्न बना, इस पैटर्न में आपको सिखाऊंगा, मैं आपको बहुत बार कमेंट कर चुका हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो इसको सिखाऊंगा। देखिए जो रेंज बना कंटिन्यूसली ग्रीन कैंडल का, उसको मार्किंग करना है आपको। मार्किंग करके देखा जाए तो 34% के आसपास यहाँ पे इंक्रीजिंग देखने को मिला। जब इसी लेवल के आकर टच करेगा, एंटी लेवल यहाँ पे होगा और टारगेट इस रेंज तक रहेगा, मतलब इस लोअर लेवल में एंटी और हायर लेवल में एग्जिट। तो इस तरीके से ट्रेड मैं खुद लेता हूँ और अच्छा खासा यहाँ पे मतलब पॉजिटिवली यहाँ, यहाँ पे रिटर्न भी मिलते हैं। तो प्लीज़ इसके ऊपर जरूर फोकस रखिएगा। तो लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है अल्कली सॉरी alkyl amines. तो इस कंपनी के ऊपर मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। कंपनी कंटिन्यूसली यहाँ पे एक सपोर्ट रेंज क्रिएट करने के बाद कंटिन्यूसली बूम देखने को मिला और मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि कंपनी ने जो ब्रेकआउट लेवल दिया हाई वॉल्यूम के साथ, वहाँ पे एंट्री मत ले लेना। आपको देखना है कंपनी किस तरीके से काम कर रहा है। देखिए यहाँ पे एक रेंज क्रिएट किया, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक रेंज क्रिएट किया, वो रेंज बहुत एक हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे रेंज क्रिएट किया और इस रेंज को पिछले दिनों में ही ब्रेकआउट किए थे और ब्रेकआउट कर लिए यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छा खासा देखने को मिला था। तो जो ब्रेकआउट हुआ यहाँ पे यही यही मैं कहूँगा ये ब्रेकआउट स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है। पिछले दिनों के ब्रेकआउट को ब्रेक किया और एक बड़ा रैली आपको देखने को मिल सकता है। अभी देखना है ये जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को तोड़ तोड़ता है कि नहीं तोड़ता है। अगर तोड़ता है तो नेक्स्ट लेवल जो रहेगा आपके लिए वो लेवल रहेगा इस लेवल तक, जो लेवल रहेगा 2689। तो ये फर्स्ट लेवल रहेगा। सेकेंड जो लेवल रहेगा इस लेवल को छोड़ दीजिए, सेकेंड लेवल रहेगा इस लेवल तक। इस लेवल मतलब यहाँ पे जो लेवल है वो लेवल रहेगा 3054। तो इस तरीके से लेवल को मार्किंग करके आप चल सकते हैं। तो इसके ऊपर फोकस रखिए, इस कंपनी आज नहीं तो कल जरूर एक रैली जरूर दिखाएगा। तो एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रेजिस्टेंस को कंपनी ने फेस किया, तो यहाँ पे वो लेवल ब्रेकआउट हुआ है तो बड़ा रैली देखने को मिल सकता है। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक करना और इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन और इन डेप्थ एनालिसिस सीखना है तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा और TELEGRAM को ज्वाइन कर लीजिएगा। जितने सारे ट्रेड मैं खुद लेता हूँ वो मैं आपको पहले से ही शेयर करता हूँ TELEGRAM में, जाकर चेकआउट करिए। और इस तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.